स्वागत है आप सभी का True Media ज्योतिष विज्ञान में। आज हम बात कर रहे हैं कि अक्सर लोगों का यह एक धारणा रहती है कि दीपावली के पर्व जब आरंभ होता है, यह पाँच दिनों का पंच महापर्व, तो सबसे प्रथम जो दिन आता है वह आता है धन त्रयोदशी का। यह धन त्रयोदशी, धन त्रयोदशी एक यह स्वास्थ्य धन भी देने वाली होती है और धन को भी देने वाली होती है। तो यह कई प्रकारों के धन, संतान का धन, वैभव का धन, कई प्रकारों का धन देने वाली होती है। और ऐसी मान्यता है कि इस दिन छिपकली दिख जाती है तो उसका कैसा शगुन होता है, क्या यह शुभ होती है या अशुभ होती है? यह असमंजस अक्सर ही लोगों के मन में रहता है। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ यह बताना चाहूँगा कि आप बारह महीने इस बात को आप नोट कीजिए और जांच भी कीजिए, और आगे भी अब धनतेरस आ रही है उस दिन भी आप जांच कीजिएगा कि आपको अक्सर बारह महीने छिपकलियाँ नॉर्मल साधारण रूप से दिखाई देती होंगी। लेकिन यह सत्य है कि धन त्रयोदशी के दिन छिपकली अचानक से गायब हो जाती है और वह बहुत ही कम दिखाई देती है। जिस जगह बहुत सारी छिपकलियां अक्सर दिखाई देती हैं, लेकिन धन त्रयोदशी के दिन, धनतेरस के दिन वह स्थान छिपकली विहीन होता है, सूना होता है। और इसी कारण से यह भी माना जाता है कि धन त्रयोदशी के दिन यदि आपको अचानक से छिपकली दिखाई दे जाती है तो इसका संकेत होता है कि आपका जो आने वाला वर्ष है यह मंगलमय है, यह शुभकारी है, यह कल्याणकारी है, यह आपको धन धान्य से परिपूर्ण करने वाला, आपको मंजिलों में पहुंचाने वाला, आपकी सफलताओं को में अग्रसर करने वाला आपका वर्ष होगा। छिपकली का धनतेरस के दिन दिखाई देना, और यदि छिपकली आपको दो पूंछ वाली दिखाई दे जाती है तो इसे कह सकते हैं कि आपका सोने पर सुहागा, यानी कि भाग्य तो है ही है, लेकिन वह भाग्य अहोभाग्य महाभाग्य में बदल गया है। तो दो पूंछ की छिपकली दिखाई देना महाभाग्य, यानी कि आपका भाग्य बहुत ज़्यादा बलशाली के साथ आ रहा है। और अक्सर ऐसा भी होता है कि बहुत से लोग इस दिन छिपकली देखने के लिए ढूंढते हैं और घूमते हैं कि यहाँ छिपकली देखे हैं, तो यह आप ना ढूंढ ढूंढ कर छिपकली देखने का कोई औचित्य नहीं होता। इससे आपका कोई भी शुभ या अशुभ संकेत नहीं प्राप्त होता। यह शुभ और अशुभ संकेत जो है यह अचानक से आपको धन त्रयोदशी के दिन छिपकली दिखाई दे जाए तो यह बहुत ही ज़्यादा शुभ संकेत माना जाता है। तो छिपकली का धन त्रयोदशी के दिन दिखाई देने का जो आपके मन में जिज्ञासा थी, इस यह जान करके आपकी यह जिज्ञासा अवश्य ही शांत हुई होगी और आपको छिपकली इस बार दिवाली पर देखिए धनतेरस के दिन आपको छिपकली दिखाई देती है या नहीं। यदि दिखाई देती है अचानक से तो आपका यह अगला जो वर्ष है मंगलमय है। यह आपका जीवन का माँ लक्ष्मी की कृपा से, भगवान शिव की कृपा से मंगलमय है। यह ऐसा संकेत भोलेनाथ का है। इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप हमारा True Media ज्योतिष विज्ञान को लाइक Share Comment करना ना भूलें और हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी यह कमेंट बॉक्स में अवश्य ही कहें। हर हर महादेव।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।